हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। और Uksssc के द्वारा दोस्तों फॉरेस्ट गार्ड के आठ सौ चौरानवे रिक्त पदों पर भर्ती का विज्ञापन जारी कर दिया गया है। तो सबसे पहले आप सभी लोगों को हार्दिक शुभकामनाएं। जिन भी दोस्तों ने दोस्तों ट्वेल्थ पास किया हुआ है सभी लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं और 18 वर्ष से ऊपर जिनकी आयु है वो लोग भी इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो अगर आपने अभी हाल ही में इंटर किया हुआ है या आप ग्रेजुएशन में पढ़ रहे हैं और आपने ट्वेल्थ किया हुआ है तो आप फॉरेस्ट गार्ड के आठ सौ चौरानवे रिक्त पदों हेतु आवेदन कर सकते हैं। और आज की इस वीडियो में हम फॉरेस्ट गार्ड भर्ती से संबंधित सभी पैरामीटर्स के बारे में बात करेंगे कि कब इसका एग्जाम हो सकता है, क्या-क्या चीजें इसमें नेसेसरी हैं, फिजिकल होगा कि नहीं होगा, सिलेबस क्या है, कितने नंबर का पेपर होगा, सारी चीजें हम आज की इस नोटिफिकेशन में बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों वीडियो को। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ में भी वीडियो को जरूर शेयर करें। अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल भी जरूर सब्सक्राइब कर दें। आप देख सकते हैं दोस्तों Uksssc Uttarakhand अधीनस्थ सेवा चयन आयोग का उन्नीस अगस्त दो हजार इक्कीस का ये नोटिफिकेशन है। आज ही का समूह ग में वन विभाग के अंतर्गत आठ सौ चौरानवे रिक्त पदों के चयन हेतु विज्ञापन प्रकाशन की तिथि दोस्तों आज ही की है उन्नीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस और ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ होंगे आपके चौबीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस से। अंतिम तिथि है ऑनलाइन आवेदन की सात अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस और फीस जमा करने की अंतिम तिथि नौ अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस है दोस्तों। और आपके एग्जाम की अनुमानित तिथि है दिसंबर दो हज़ार इक्कीस। अभी पुराने फॉरेस्ट गार्ड का रिजल्ट नहीं आया है, लेकिन नई फॉरेस्ट गार्ड की भर्ती दोस्तों आ गई है। बाकी यहाँ पे फॉरेस्ट गार्ड भर्ती के बारे में कुछ अन्य चीजें दी गई हैं कि उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा वन विभाग के अंतर्गत समूह गौ के वन आरक्षी के आठ सौ चौरानवे पदों पर सीधी भर्ती हेतु आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। इच्छुक अभ्यर्थी वेबसाइट पर जाकर सात अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अगर आपने दोस्तों ओटीआर नहीं किया हुआ है तो सबसे पहले आपको Uksssc की साइट पर जाकर ओटीआर यानी कि वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना है और अगर आपने वन टाइम रजिस्ट्रेशन किया हुआ है तो आप डायरेक्टली इस फॉर्म को भर सकते हैं। इसी के साथ साथ आपकी जो परीक्षा है वो ऑनलाइन या ऑफलाइन किसी भी मोड में आयोजित की जा सकती है और उसके एडमिट कार्ड आपको पर्सनली नहीं भेजे जाएंगे दोस्तों। एडमिट कार्ड की सूचना आपको एसएमएस के माध्यम से और फिर आयोग की वेबसाइट पर जारी होने वाली प्रेस विज्ञप्ति के माध्यम से दी जाएगी। इतना बेसिक सा हमारा नोटिफिकेशन है। उसके बाद हम बात करते हैं दोस्तों वन आरक्षी भर्ती के बारे में किस किस विभाग में कितने पद हैं। दोस्तों ये बड़ा सोचनीय विषय है कि उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने पदों का डाटा तो जारी किया, लेकिन यहाँ पर जनरल सामान्य जो हमारे मेल कैंडिडेट होते हैं उनकी सबसे कम वैकेंसियां हैं और मुझे समझ में नहीं आता है कि आरक्षण का रोस्टर किस आधार पे यहाँ पे तय, तय किया गया है। देख सकते हैं आप वन आरक्षी की टोटल दोस्तों आपकी आठ सौ चौरानवे पद यहाँ पे हैं जरूर, लेकिन अगर मैं आपको इसमें डायरेक्टली बात करूं, अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं और अगर आप मेल है ना तो आपके लिए मात्र उनसठ पद इसमें रहने वाले हैं, जबकि अनाथों के इससे ज्यादा सत्तासी पद हैं। तो ये रोस्टर प्रणाली का मुझे समझ में नहीं आया कि किस हिसाब से आयोग ने तय की है। फिर भी मैं आपको बता देता हूं दोस्तों, वन विभाग देख सकते हैं आप टोटल आठ सौ चौरानवे पद हैं, जिसमें अनुसूचित जाति यानी कि एससी में दोस्तों एक सौ चौरानवे, एक सौ चौसठ पद हैं, जनजाति एसटी में सैंतीस पद हैं, ओबीसी आर्थिक पिछड़ा वर्ग में दोस्तों एक सौ छब्बीस सीटें हैं, आर्थिक कमजोर वर्ग ईडब्ल्यूएस में चौरानवे सीटें हैं और जनरल में दोस्तों हमारी चार सौ तिहत्तर सीटें हैं। आप देखिए एससी के अंतर्गत भी देख सकते हैं आप, ये फीमेल कैटेगरी है दोस्तों, वोमेन, ये है डीएफएफ, ये है एक्स सर्विसमैन, ये है ऑर्फन, ऑर्फन यानी कि दोस्तों अनाथ, ठीक है, और यह है पीएच, पीएच की टोटल एक भी सीट नहीं है पीएच की, देख सकते हैं आप। और अपन अनाथों की दोस्तों यहाँ पे सतासी सीटें हैं, सामान्य में अनाथों की सतासी सीटें हैं। बाकी देखिए अनुसूचित जाति में फीमेल्स की सत्तर सीटें हैं, अनुसूचित जनजाति में फीमेल्स की नौ सीटें हैं, अनुसूचित पिछड़ा वर्ग में फीमेल्स की अट्ठावन सीटें हैं, आर्थिक कमजोर वर्ग में फीमेल्स की इकहत्तर सीटें हैं और सामान्य वर्ग में फीमेल्स की दो सौ अड़तालीस लड़कियों की सीटें दोस्तों बहुत ही अच्छी हैं, दो सौ अड़तालीस देख सकते हैं। जो भी फीमेल कैंडिडेट है उनके लिए तो बहुत ही सुनहरा अवसर है दोस्तों, चार सौ छप्पन पोस्ट है सिर्फ उनकी है। अब बेचारे मेल डीएफएफ वालों की बात करें, डीएफएफ की तैंतालीस है, एक्स आर्मी मैन की टोटल एक सौ एक है, ठीक है। अब हम बात करते हैं जनरल के लिए। अगर आप अनुसूचित जाति हैं, एससी हैं तो आपकी चौहत्तर सीटें हैं। अगर आप एसटी हैं तो आपके, अगर आप ये ये बची हुई सीटें हैं दोस्तों, बची हुई सीटें यानी कि जनरल के लिए, जो भी जो भी आप मेल कैंडिडेट बचे, ठीक है, जो भी मेल कैंडिडेट बचे, आप देख सकते हैं आप दोस्तों चौहत्तर आपकी एससी की है, एसटी की है तेईस, ओबीसी की है इक्यावन सीटें और जनरल की देखिए दोस्तों मात्र उनसठ सीटें हैं, मात्र उनसठ सीटें जनरल की है और ईडब्ल्यूएस में जनरल की एक भी सीट नहीं है। तो ये आरक्षण का प्रावधान बड़ा अजीब सा है, लेकिन ये टोटल आठ सौ चौरानवे पदों पर भर्ती का विज्ञापन जारी हुआ है दोस्तों। तो आयोग को कहीं ना कहीं इस पर विचार करना चाहिए, क्योंकि जनरल मेल्स जिनकी संख्या सबसे ज्यादा है, या हम कहें मेल कैंडिडेट जो कि बहुत टाइम से बेरोजगारी से परेशान है, तो उनके लिए थोड़ा सा आरक्षण का रोस्टर सही करना चाहिए, ठीक है। बाकी फीमेल्स के लिए एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है दोस्तों, अगर आप फॉरेस्ट गार्ड बनना चाहते हैं तो बन सकते हैं। बाकी आपका वेतनमान देखिए लेवल थ्री का है, इक्कीस हजार सात सौ से लेकर के उनसत्तर हजार एक सौ के बीच का। आयु सीमा 18 वर्ष से लेकर 28 वर्ष तक रहने वाली है। अगर आपने 18 वर्ष पूरे हो गए हैं और 28 वर्ष तक आपकी आयु सीमा है तो आप इस फॉर्म को आसानी से भर सकते हैं। शैक्षिक अर्हता देखिए दोस्तों, आपको ट्वेल्थ परीक्षा उत्तीर्ण होनी चाहिए। कुछ लोग बोल रहे थे कि फॉरेस्ट गार्ड में टेंथ हो गया, नहीं दोस्तों, फॉरेस्ट गार्ड में अभी तक ट्वेल्थ ही है। भारत में विधि द्वारा स्थापित बोर्ड या परिषद या उत्तराखंड राज्य स्थित मान्यता प्राप्त विद्यालय से इंटरमीडिएट अथवा समकक्ष स्तर की परीक्षा उत्तीर्ण होनी चाहिए। अगर आपने ट्वेल्थ किया हुआ है, अठारह साल पूरे कर लिए हैं तो भर दीजिए फॉरेस्ट गार्ड का फॉर्म। आप देखिए पहले आपका इसमें रिटन एग्जाम होगा दोस्तों, इसमें उसके बाद में आपकी इसमें फिजिकल परीक्षा भी होगी, ठीक है। फिजिकल अगर आपको फॉर्म आप तभी भर सकते हैं जब आप पुरुष हैं, आपकी हाइट क्या है एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर है, महिला है आपकी हाइट क्या है एक सौ पचास सेंटीमीटर है, और पुरुष अभ्यर्थियों को सीना फुलाने पर पांच सेंटीमीटर का विस्तार होना आवश्यक है, महिलाओं के लिए सीने की माप आवश्यकता नहीं है, तो तभी भरिएगा। एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर दोस्तों मिनिमम हाइट यहाँ पे पुरुषों के लिए, और महिलाओं के लिए एक सौ पचास सेंटीमीटर यहाँ पे मिनिमम हाइट दी गई है। बाकी अगर अगर आप कुमाऊनी गढ़वाली हैं या नागा हैं, आपके पास में हिल सर्टिफिकेट है, तो पुरुषों के लिए आयु है सॉरी हाइट एक सौ बावन और महिलाओं के लिए एक सौ पैंतालीस, ठीक है। बाकी आंख का लिखा दिखा जी प्लस माइनस फोर डी से अधिक दोष नहीं होना चाहिए। बाकी पर्वतीय क्षेत्र का निवासी प्रमाण पत्र अगर आप छूट लेना चाहते हैं तो आपको हिल सर्टिफिकेट दिखाना पड़ेगा, और हिल सर्टिफिकेट आप बना सकते हैं अपनी तहसील पर जाकर। अब दोस्तों इसके बाद में आपकी फिजिकल परीक्षा भी इसमें होनी है, रिटर्न एग्जाम तो होगा ही होगा। रिटर्न एग्जाम क्या होगा, सौ नंबर का आपका दोस्तों इसमें रिटर्न एग्जामिनेशन होना है पिछले ही पैटर्न पर, जिसमें चालीस नंबर की उत्तराखंड आएगी, बीस नंबर की हिंदी आएगी, दस नंबर की रीजनिंग आएगी दोस्तों, और तीस नंबर का जीएस जीके हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, ये सारा पोर्शन दोस्तों आपका आने वाला है सौ नंबर में से, ठीक है। तो इसमें से दोस्तों अगर आप उत्तराखंड और हिंदी अच्छी तरीके से पढ़ना चाहते हैं, बहुत डिटेल्स में पढ़ना चाहते हैं, तो आप हमारे उत्तराखंड के ऑनलाइन कोर्स से भी जुड़ सकते हैं। ऑनलाइन कोर्स से जुड़ने के लिए आप प्ले स्टोर से हमारी application Uttarakhand GK very easy trick को डाउनलोड कर लीजिएगा। वहां पर दोस्तों आपको कंप्लीट बैच मिल जाएगा उत्तराखंड और हिंदी का, जो कि Uksssc के लेटेस्ट पैटर्न पर आधारित है। आप उससे भी जुड़ सकते हैं, वरना आप उत्तराखंड की नॉर्मली बुक से भी दोस्तों तैयारी कर सकते हैं। इसी के साथ अगर हम शारीरिक दक्षता परीक्षा की बात करें दोस्तों, तो आपका 25 किलोमीटर की रेस होनी है मेल अभ्यर्थियों की चार घंटे में और 14 किलोमीटर की रेस होनी है फीमेल अभ्यर्थियों की चार घंटे में, आपको ये पता ही होगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपके इसमें फिजिकल एग्जामिनेशन होगा, सॉरी सबसे पहले आपका रिटन एग्जामिनेशन होगा और उसके बाद में आपका इसमें फिजिकल एग्जामिनेशन होगा, ठीक है। फिजिकल के बाद रिटर्न में कितने, सॉरी रिटर्न के बाद फिजिकल में कितने लोग आते हैं, दो गुना लोग सिलेक्ट होते हैं। जैसे सपोज that आठ सौ उन्यासी सीटें हैं, सॉरी आठ सौ चौरानवे सीटें हैं, तो आठ सौ चौरानवे गुणा दो आप कर लीजिएगा, करीबन करीब अठारह सौ सत्रह सौ कुछ के आसपास यहाँ पे सीटें होंगी, ठीक है। देख सकते हैं आप लिखित परीक्षा हेतु पाठ्यक्रम सौ अंकों की वस्तुनिष्ठ प्रकार की परीक्षा होगी, जो कि दो घंटे की परीक्षा होगी, ठीक है। लिखित प्रतियोगी परीक्षा बाकी यहाँ पे दिया गया दोस्तों, अगर आप जनरल हैं या ओबीसी हैं तो आपको 45 परसेंट लाना अनिवार्य है। अगर आप एससी एसटी हैं तो 35 परसेंट लाना अनिवार्य है। One by four negative marking होगी और सारे प्रावधान यहाँ पे दिए गए हैं, आरक्षण संबंधी प्रावधान या आवेदन संबंधी प्रावधान। आप सबसे जरूरी बात पर करते हैं दोस्तों आयु, ठीक है। और आयु किस आधार पर मांगी गई है देख सकते हैं आप, एक वर्ष की छूट प्रदान की गई है, तो आयु की अधिकतम सीमा 18 से 29, 18 से 29 आपकी सीमा होनी चाहिए। यानी कि दोस्तों 1 जुलाई 2003 के पश्चात आप पैदा नहीं हुए होने चाहिए और 1 जुलाई उन्नीस सौ बयानवे से पूर्व आपको पैदा नहीं हुआ होना चाहिए, ठीक है। तो 1 जुलाई उन्नीस सौ बयानवे से 1 जुलाई 2003 के बीच में अगर जनरल वालों की डेट ऑफ बर्थ है तो आप ये फॉर्म भर सकते हैं। ओबीसी एससी एसटी वालों के लिए आयु सीमा में छूट अलग से होती है, ठीक है। ये चीजें आपको याद रखनी है। बाकी शासनादेश संख्या ये चीजें यहाँ पे दी गई है। बाकी कुछ चीजें दोस्तों यहाँ पे आवेदन हेतु पात्रता या इससे संबंधित दी गई है, तो आप ये सभी चीजें दोस्तों पढ़ लीजिएगा। नोटिफिकेशन के बारे में राष्ट्रीयता होनी चाहिए, शारीरिक स्वच्छता होनी चाहिए, आरक्षण का प्रावधान यहाँ पे दिया गया है, किस श्रेणी में कितनी छूट मिलेगी, कैसे आपको ऑनलाइन आवेदन करना है दिया गया है दोस्तों। Uksssc की साइट में जाना है, ओटीआर नहीं किया तो सबसे पहले ओटीआर करना है, ठीक है। शुल्क देख लेते हैं आप, फीस के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों। फीस देखिए, अगर आप सामान्य है तो आपकी तीन सौ रुपये फीस होगी और अगर आप एस सी एस टी हैं तो या ई डब्ल्यू एस हैं तो आपकी डेढ़ सौ रुपये फीस होगी। बाकी दोस्तों ये सारी जानकारी आप पढ़ लीजिएगा फॉर्म भरने से पहले, जो कि काफी महत्वपूर्ण जानकारियां हैं दोस्तों। तो एक बार फिर से आप सभी लोगों को हार्दिक शुभकामनाएं दोस्तों, क्योंकि फॉरेस्ट गार्ड के पदों पर भर्ती आ चुकी है। तो जिन भी दोस्तों ने अभी तक कोई भी फॉर्म नहीं भरे या जो नए कैंडिडेट हैं वो इस फॉर्म को आसानी से भर सकते हैं। बाकी पुराने कैंडिडेट जिन्होंने वीडियो VPDO कनिष्ठ सहायक सात सौ छियालीस पद, पटवारी, लेखपाल इनके फॉर्म भरे हुए हैं दोस्तों, आप लोग अच्छी तरीके से तैयारी कर लीजिएगा दोस्तों। और अगर आप उत्तराखंड की टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमारी एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से जरूर डाउनलोड कर लें दोस्तों। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। Thank you, thanks for watching video, see you next time, धन्यवाद।